नमस्कार, RS Annapurnakitchen में आपका स्वागत है। आज हम टेस्टी चिली ब्रेड बना के तैयार करेंगे। चलिए बनाते हैं। चार ब्रेड ले लिया है हमने। हमने वाइट ब्रेड लिया है, आप चाहे तो ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। अब हम इसके छोटे-छोटे टुकड़े काट लेंगे। तो देखिए इस तरह हमें इसके टुकड़े काट लेने हैं। इसी तरह हम सभी ब्रेड के टुकड़े काट के रेडी कर लेंगे। तो देखिए हमने सभी ब्रेड काट के रेडी कर लिया है। अब हम कढ़ाई में दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल को अच्छी तरह गर्म होने देंगे। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे। ब्रेड के टुकड़े इसमें डाल देंगे और इसे हमें बिल्कुल क्रिस्पी अच्छी तरह सेक लेने हैं, बिल्कुल क्रिस्पी कर लेने हैं। ब्रेड हमने निकाल दिया कढ़ाई से। अब उसी कढ़ाई में तीन से चार चम्मच हम तेल डालेंगे। आधा चम्मच बारीक कटा लहसुन, आधा चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक और एक हरी मिर्च काट के डालेंगे। वन फोर्थ कप गाजर, वन फोर्थ कप हरी प्याज की जड़, वन फोर्थ कप शिमला मिर्च बारीक काट के डाल दिया है। इसे हमें हाई फ्लेम पर पकाना है। दो से तीन मिनट ही पकाना है ताकि सब्जियों का क्रंच बना रहे। और एक टमाटर बारीक काट के डाल देते हैं। टमाटर के गलने तक हम इसे पका लेते हैं। गैस का फ्लेम हमें हाई रखना है। अब टमाटर भी अच्छी तरह गल चुके हैं तो इसमें डाल देते हैं आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक। नमक ध्यान से डालें क्योंकि हमें इसमें सॉस भी डालना है। दो चम्मच टोमेटो सॉस डालेंगे, एक चम्मच रेड चिली सॉस, दो चम्मच सोया सॉस डालेंगे, एक चम्मच विनेगर डाल देते हैं। इसे मिक्स करेंगे। अच्छी तरह हमने मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें जो क्रिस्पी ब्रेड के टुकड़े रखे थे उसे डाल देंगे और इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे। आपको जब इसे खाना हो तब आप तुरंत बनाएं, पहले से बना के रखेंगे तो ये गल जाएँगे, अच्छे नहीं लगेंगे। और थोड़े से हमने स्प्रिंग अनियन डाल दिया है, अच्छी तरह मिक्स कर दिया है। तो देखिए इसे हमने अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। अब ये चिली ब्रेड खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होते हैं, तो आप ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि नई वीडियो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।